नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप। स्वागत है आपका स्टडी सर्च पॉइंट के यूट्यूब चैनल पर। भारत के प्राचीन इतिहास को हम प्रश्नों के माध्यम से यहाँ पर देख रहे थे। जो भी प्राचीन भारतीय इतिहास से लेकर के जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी उस पर हम प्रश्नों के माध्यम से जितनी भी जानकारियाँ हो सकती हैं और जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण होती हैं वो यहाँ पर हम हल करने की कोशिश कर रहे थे। तो उसी क्रम को हम आगे बढ़ा रहे हैं और छठी सदी ईसा पूर्व के दौरान जो महाजनपद काल के नाम से जाना जाता है उससे संबंधित जितनी भी चीज़ें यहाँ पर हैं वह हम कवर करेंगे। और इससे पिछले वीडियो के अंक में भी हमने महाजनपद काल से लेकर के बहुत सारी चीज़ें कवर करी हैं, जहाँ पर हमने मध्यम स्तर से लेकर के आसान स्तर के प्रश्नों को शामिल किया है। और इस वीडियो के अंक में भी हम यहाँ पर 20 प्रश्नों को शामिल कर रहे हैं और यहाँ पर उच्च स्तर के प्रश्नों प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें हमने कोशिश करी है क्रमबद्ध तरीके से सारी की सारी जानकारी महाजनपद काल से इन प्रश्नों के माध्यम से रखने की। जितनी भी चीज़ें यहाँ पर हैं वो महत्वपूर्ण हैं, आप इन प्रश्नों का उत्तर हमारे साथ करते हुए चलिए और जो भी चीज़ें यहाँ पर महत्वपूर्ण हैं उनको आप नोट डाउन करते हुए चल सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो का अंक आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो अपने साथियों से साझा करें। साथ ही हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें। वीडियो से संबंधित किसी भी तरह के सुझाव हों, सुधार को लेकर के वीडियो में किसी भी तरह की त्रुटि आपको नजर आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें। आप हमसे फेसबुक, ट्विटर और टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। सामान्य अध्ययन से संबंधित जानकारियों को पढ़ने के लिए आप हमारी blog site study search point को विजिट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे आज का अपना इस प्रश्न श्रृंखला के अंक को। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, जैन ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में सोलह जनपदों का उल्लेख मिलता है। ऑप्शन बी, पाणिनि के अष्टाध्यायी में बाईस जनपदों का उल्लेख मिलता है। ऑप्शन सी, महात्मा बुद्ध के समय भारत में छह महानगरों की जानकारी महापरिनिर्वाण सूत्र से मिलती है। ऑप्शन डी, दीर्घ निकाय के अनुसार चंपा नगर की योजना वास्तुकार महागोविंद द्वारा की गई थी। तो इन चार में से आपको बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है। सही उत्तर की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, ये यहाँ पर गलत दिया गया है। जो अंगुत्तर निकाय है वो जैन धर्म का ग्रंथ नहीं है, बल्कि ये बौद्ध धर्म का ग्रंथ रहा है अंगुत्तर निकाय। जैन धर्म का जो ग्रंथ है जिनमें सोलह जनपदों की जानकारी मिलती है वह आपका है भगवती सूत्र। भगवती सूत्र से भी हमें सोलह महाजनपदों की जानकारी मिलती है और बौद्ध धर्म का जो ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय उससे भी सोलह महाजनपदों की जानकारी मिलती है। दोनों ग्रंथों में जो जनपदों के बारे में जानकारी मिलती है उनके बहुत सारे जनपदों में नाम में भिन्नता हमें देखने को मिलती है। ठीक है, चलिए पाणिनि की अष्टाध्यायी में बाईस जनपदों का उल्लेख मिलता है और अष्टाध्यायी में आठ यहाँ पर भाग हैं, चार हजार सूत्र इसमें लिखे गए हैं लगभग, जिसमें बाईस जनपदों का उल्लेख हमें देखने को मिलता है अष्टाध्यायी में।
महापरिनिर्वाण सूत्र से बुद्ध के समय में छह महानगरों की जानकारी मिलती है और ये छह महानगर आपको याद रखने हैं। साकेत, श्रावस्ती, साकेत, श्रावस्ती और कौशाम्बी, तीन महाजनपद, तीन महानगर ये हैं, साकेत, श्रावस्ती और कौशाम्बी। राजगृह, चंपा और बनारस, ठीक है, राजगृह, चंपा और बनारस, टोटल छह यहाँ पर आपको नाम याद रखने की। राजगृह, बनारस, चंपा, साकेत, श्रावस्ती और कौशाम्बी, ये छह महानगरों की जानकारी हमें मिलती है। दीर्घ निकाय बौद्ध धर्म का जो ग्रंथ है उसके अनुसार जो चंपा नगर है जो कि अंग की राजधानी रही है, अंग महाजनपद की राजधानी चंपा, तो उसकी जो नगर योजना तैयार करी थी वो महागोविंद के द्वारा की गई थी, ये बिल्कुल सही यहाँ पर है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं सही है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए, वैशाली बुद्ध के काल में सबसे बड़ा एवं शक्तिशाली गणराज्य था। वैशाली के लिच्छवियों ने विश्व का पहला गणतंत्र स्थापित किया था। ऑप्शन सी, सुंत निपात में वैशाली को मगधपुरम कहा गया है। ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। तो कौन से कथन इनमें सही है ये आपको बताना है, या ऑप्शन डी सभी के सभी सही हैं। सही उत्तर की बात करते हैं तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। वैशाली जो था वो बुद्ध के काल में सबसे बड़ा और शक्तिशाली गणराज्य रहा था। वैशाली के लिच्छवियों के द्वारा ही विश्व का सबसे पहला यहाँ पर गणतंत्र स्थापित किया गया था छठी सदी ईसा पूर्व के दौरान। इससे पिछले वीडियो के अंक में भी हमने यहाँ पर बताया था कि जो वैशाली था वो भारत में यहाँ पर पहला गणतंत्र स्थापित करना करने का श्रेय जाता है वैशाली के लिच्छवियों को, ठीक है। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक यहाँ पर है, लिच्छवी यहाँ पर होना चाहिए था, ठीक है, लिच्छवी, लिच्छवियों ने किया हुआ था सबसे पहले गणतंत्र स्थापित भारत में, ठीक है। सुंत निपात जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ है उसमें वैशाली को मगधपुरम कहा गया है। क्या कहा गया है? मगधपुरम कहा गया है। सुंत निपात किससे संबंधित ग्रंथ है? बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ है। बढ़ेंगे तीसरे प्रश्न की तरफ। तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, पुराणों के अनुसार मगध पर शासन करने वाला पहला राजवंश बृहदत्त राजवंश था। ऑप्शन बी, बृहदत्त का पुत्र जरासंध ने राजगृह को अपनी राजधानी बनाया था। ऑप्शन सी, बौद्ध ग्रंथ के अनुसार मगध का सबसे प्रतापी शासक चंद्रगुप्त मौर्य था। ऑप्शन डी, ब्रह्मदत्त काशी का सबसे शक्तिशाली राजा था जिसने कौशल पर विजय प्राप्त की थी। तो इन चार कथनों में से आपको बताना है कौन सा कथन सही नहीं है। सही उत्तर की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, ये यहाँ पर गलत दिया गया है। पुराणों के अनुसार यहाँ पर जो मगध में सबसे पहले राजवंश जो राजवंश रहा था जिसने मगध राजवंश मगध साम्राज्य की स्थापना करी थी सबसे पहले, तो वो बृहदत्त राजवंश था, बृहदत्त वंश था। एक व्यक्ति था जिस जिसके नाम पर इसको बृहदत्त वंश कहा जाता है। इसने सबसे पहले यहाँ पर मगध साम्राज्य की स्थापना करी थी। फिर इसके बाद इसका पुत्र यहाँ पर शासक बनता है जरासंध, जिसका नाम था, उसने अपनी राजधानी को राजगृह, जिसको गिरिव्रज कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है, गिरिव्रज भी इसको कहा जाता है राजगृह को। तो गिरिव्रज में अपनी राजधानी बनाई थी, जो कि जरासंध बृहद्रथ का पुत्र था, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपको ध्यान देना है। बौद्ध जो ग्रंथ है उनके अनुसार जो मगध का सबसे प्रतापी शासक था वो चंद्रगुप्त मौर्य नहीं था। चंद्रगुप्त ने जैन धर्म यहाँ पर अपनाया था, चंद्रगुप्त मौर्य ने। लेकिन जो हर्यक वंश का संस्थापक रहा है, ठीक है, हर्यक वंश का जो संस्थापक रहा है बिंबिसार, ठीक है, बिंबिसार को यहाँ पर कहा गया। बिंदुसार मौर्य शासक है, बिंबिसार, बिम्बी, ठीक है, दोनों ही बौबा हैं। बिंबिसार जो है वो हर्यक वंश का संस्थापक रहा है, तो उसको यहाँ पर सबसे प्रतापी शासक कहा गया है बौद्ध ग्रंथों में, ठीक है, बिंबिसार को, जो कि हर्यक वंश का शासक रहा है। ब्रह्म ब्रह्मदत्त जो था वो काशी का सबसे शक्तिशाली राजा था और उसने कौशल पर विजय प्राप्त करी थी। छठी सदी के दौरान यहाँ पर काशी सबसे महत्वपूर्ण शक्तिशाली और प्रसिद्ध जो है कि राज्य रहा था और उसके बाद जो है कि कौशल ने उस पर विजय प्राप्त करी थी, कौशल पर मगध ने विजय प्राप्त करी थी, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ऑप्शन ए है, कौशल के राजा कंस ने काशी को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया। ऑप्शन दूसरा है, संयुक्त निकाय के अनुसार प्रसेनजीत पांच राजाओं के एक गुट का नेतृत्व करता था। ऑप्शन तीसरा है, बुद्ध के समय कौशल राज्य दो भाग हो गए थे कौशल के, जिसमें उत्तरी कौशल की राजधानी श्रावस्ती तथा दक्षिणी कौशल की राजधानी साकेत थी। ऑप्शन चौथा है, पूर्वी उत्तर प्रदेश के वर्तमान देवरिया जिले में मल्ल महाजनपद स्थित था, जिसके दो भाग थे। तो सही कोट का आपको चुनाव करना है कि ऑप्शन ए है पहला दूसरा चौथा सही है, ऑप्शन बी है पहला तीसरा चौथा सही है, ऑप्शन सी है दूसरा तीसरा चौथा सही है, ये ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी सही है। सही उत्तर की बात करते हैं तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, सभी के सभी यहाँ पर सही हैं। पहले कथन की अगर हम बात करते हैं तो देखिए जो काशी का जो राजा था, ठीक है, कौशल का राजा था उस दौरान कंस, तो कंस ने यहाँ पर काशी को जीत करके अपने साम्राज्य में मिला लिया था। उसके बाद जो है कि संयुक्त निकाय के अनुसार प्रसेनजीत के द्वारा जो कि आपका कौशल का ही राजा था, वह यहाँ पर पांच राजाओं के एक गुट का नेतृत्व करता था। कंस के बाद प्रसेनजीत यहाँ पर शासक बनता है, तो वह यहाँ पर पांच राजाओं के गुट का एक नेतृत्व करता था। जो यहाँ पर प्रसेनजीत था उसके समय कौशल पर तो प्रसेनजीत का अधिकार था ही था, कौशल का तो ये राजा ही था। उसके बाद जो है कि काशी के क्षेत्र में भी इसका अधिकार था, ठीक है, और कपिल वस्तु के जो शाक्य थे उन पर भी इसका अधिकार था, ठीक है, केशपुंत के जो कालाम थे उन पर भी इसका अधिकार था, ठीक है, रामगांव के जो कोलियन थे उन पर भी इसका अधिकार था, कुशीनगर के और जो पिपलीवन के पावा के जो भी गणराज्य थे उन सभी पर इसका अधिकार रहा था इस प्रसेनजीत का, ठीक है। चलिए तीसरा जो कथन है यहाँ पर, बुद्ध के समय कौशल दो भागों में विभाजित था, बिल्कुल ठीक है। और उत्तरी कौशल की राजधानी यहाँ पर श्रावस्ती थी और दक्षिणी कौशल की राजधानी साकेत थी, ठीक है। कौशल की राजधानी अगर सीधे सीधे पूछा जाए साकेत या उसके अलावा यहाँ पर श्रावस्ती में से कुछ भी आ जाए तो आप दोनों में से किसी को भी टिक कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन में तो आएंगे नहीं, केवल एक ही ऑप्शन में आएगा, साकेत आएगा साकेत भी टिक कर सकते हैं, श्रावस्ती आएगा श्रावस्ती भी आप टिक कर सकते हैं, कौशल की राजधानी, ठीक है। अगर पर्टिकुलर उत्तरी कौशल की राजधानी पूछा जाए और दक्षिणी कौशल की राजधानी पूछा जाए तो उत्तरी कौशल की श्रावस्ती, दक्षिणी कौशल की साकेत, ध्यान रखना है आपको। देखिए जो मल्ल जनपद रहा है, मल्ल जनपद जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश का देवरिया जनपद है, देवरिया जिला है, वहाँ पर ये मल्ल जनपद स्थित था। और मल्ल जनपद भी दो भागों में यहाँ पर विभाजित था, ठीक है। मल्ल जनपद भी दो भागों में था, कौन कौन सा, एक तो उत्तरी मल्ल और दक्षिणी मल्ल, यानी एक भाग था जो है कि उत्तर का, एक दक्षिणी भाग था, इस तरह से आप विभाजित कर सकते हैं इसको। और एक की जो राजधानी यहाँ पर थी मल्ल की, एक की राजधानी थी कुशीनगर, जहाँ पर बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था, बुद्ध की मृत्यु हुई थी कुशीनगर। दूसरी की राजधानी थी पावापुरी, पावापुरी में महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी, ठीक है। महावीर स्वामी जैन धर्म के संस्थापक रहे थे, बुद्ध जो थे बौद्ध धर्म के संस्थापक रहे थे, जिनकी मृत्यु कुशीनगर में हुई थी, जो कि मल्ल की राजधानी थी। मल्ल दो गण राज्यों में बटा हुआ था, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। पांचवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए कुरु, काम्पिल्य, पांचाल, अहिच्छत्र, सूरसेन, मथुरा, कौशल, श्रावस्ती। एक तरफ यहाँ पर महाजनपद दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनकी राजधानी है, तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। देखिए इसके सही उत्तर की बात करते हैं, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। कुरु की जो राजधानी है वो काम्पिल्य नहीं है, बल्कि कुरु की राजधानी थी इंद्रप्रस्थ। कहाँ पर थी? इंद्रप्रस्थ यहाँ पर राजधानी थी, जिस जो कि कह सकते हैं कि दिल्ली का जो क्षेत्र था वहाँ पर इंद्रप्रस्थ राजधानी थी कुरु महाजनपद की। और कुरु महाजनपद जो था वर्तमान में जो मेरठ है, दिल्ली है और थानेश्वर हरियाणा का, ठीक है, वो क्षेत्र इसमें शामिल थे। हरियाणा का क्षेत्र, दिल्ली का क्षेत्र और मेरठ का क्षेत्र इसमें शामिल था और इंद्रप्रस्थ इसकी राजधानी थी। पांचाल की राजधानी अहिच्छत्र है, बिल्कुल ठीक है। पांचाल भी दो भागों में विभाजित था, उत्तरी पांचाल और दक्षिणी पांचाल। उत्तरी पांचाल की राजधानी यहाँ पर अहिच्छत्र थी, दक्षिणी पांचाल की राजधानी थी काम्पिलाई, जो कि कुरु की राजधानी के सामने लिखा गया है, वो दक्षिणी पांचाल की राजधानी थी काम्पिलाई, ठीक है। पांचाल जो क्षेत्र है वह वर्तमान के बरेली क्षेत्र में, वर्तमान में उत्तर प्रदेश का जो बरेली जनपद है, बदायूं जनपद है और फर्रुखाबाद जो है, बदायूं, फर्रुखाबाद और बरेली के क्षेत्र में इसका विस्तार देखने को मिलता है पांचाल महाजनपद का। सूरसेन की बात करते हैं तो सूरसेन की राजधानी बहुत बार पूछा गया है, मथुरा इसकी राजधानी रही है सूरसेन जनपद की, और सूरसेन जनपद जो है मथुरा के आसपास के क्षेत्र में इसका विस्तार था सूरसेन महाजनपद का। कौशल की बात करते हैं तो कौशल की जो अभी इससे पहले भी हमने बताया था, कौशल दो भागों में यहाँ पर था, ठीक है, उत्तरी कौशल और दक्षिणी कौशल। उत्तरी कौशल की राजधानी यहाँ पर हमने आपको अभी बताया था, ठीक है, कि साकेत थी जो है उत्तरी की श्रावस्ती और दक्षिण की साकेत यहाँ पर थी, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान देना है, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। और कोसल जो यहाँ पर क्षेत्र था कोसल का, अवध जो फैजाबाद मंडल है उत्तर प्रदेश का, वहाँ पर इसका विस्तार देखने को मिलता है कोसल महाजनपद का, ठीक है। चलिए छठा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। ऑप्शन ए है बुंदेलखंड के पूर्वी क्षेत्रों में चेदी महाजनपद स्थित था। ऑप्शन बी है महाभारत काल में चेदी का चेदी का शासक शिशुपाल को बताया गया है, जिसका वध श्री कृष्ण द्वारा किया गया था। ऑप्शन सी है इलाहाबाद के निकट वत्स महाजनपद स्थित था, जिसकी राजधानी निचक्षु ने कौशाम्बी बनाई थी। निचक्षु ने कौशाम्बी बनाई थी। जैन काल में कौशाम्बी क्षेत्र में पौरव वंश का शासन रहा था, जिसका शासक उदयन था। तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है इन चारों में से। देखिए अगर सही उत्तर की हम बात करते हैं तो ऑप्शन डी बिल्कुल इसका सही है, ये यहाँ पर गलत दिया गया। बुंदेलखंड के क्षेत्र में चेदी महाजनपद था और चेदी महाजनपद की राजधानी अब आपको ध्यान देना है सोथीवती यहाँ पर थी। क्या थी? सोथीवती। सोथीवती इसकी राजधानी थी। बुंदेलखंड के क्षेत्र में यह स्थित है। मोस्ट इंपोर्टेंट आपको ध्यान देना है। महाभारत काल में चेदी का शासक जो रहा था, चेदी शासन साम्राज्य का जो शासक था वो शिशुपाल था और शिशुपाल का वध श्री कृष्ण के द्वारा किया गया था, बिल्कुल सही है। वत्स जो है वो इलाहाबाद के क्षेत्र में, निकटवर्ती क्षेत्रों में इसका विस्तार है वत्स जनपद का, ठीक है। और वत्स जनपद की जो राजधानी है वो कौशाम्बी यहाँ पर रही थी, ठीक है, कौशाम्बी रही थी। इन इससे पहले राजधानी इसकी थी इंद्रप्रस्थ, और इंद्रप्रस्थ जो है कि वो गंगा नदी के तट पर था, तो जिसके कारण गंगा नदी के बाढ़ में जो है इंद्रप्रस्थ बह गया था। उसके बाद राजा निचक्षु के द्वारा कौशाम्बी को राजधानी बनाया गया था, वत्स महाजनपद की राजधानी, ठीक है। सबसे पहले कहाँ पर थी? तो ये हस्तिनापुर थी, माफ कीजिएगा, हस्तिनापुर यहाँ पर थी, ठीक है। वत्स की जान राजधानी कहाँ पर थी? हस्तिनापुर थी। हस्तिनापुर जो है कि गंगा नदी के तट पर था, जो कि बाढ़ में बह गया था, जिसके बाद निचक्षु ने कौशाम्बी को राजधानी बनाया था। और इलाहाबाद और बांदा का क्षेत्र वत्स जनपद के अंतर्गत आता है, इलाहाबाद और बांदा का क्षेत्र। कौशाम्बी क्षेत्र में पौरव वंश का शासन रहा था, बिल्कुल ठीक है, जिसका शासक जो है कि उदयन था, ये भी सही है, लेकिन ये जैन काल नहीं था, ये बौद्ध काल था, ठीक है। बौद्ध काल के समय की बात हो रही है कि पौरव वंश यहाँ पर शासक था और जो कि आपका उस दौरान उसका शासक था उदयन, और उदयन जो है वह यहाँ पर बौद्ध बन गया था उदयन, और बौद्ध भिक्षुक जो था पिंडोला, पिंडोला के द्वारा, ठीक है, पिंडोला के द्वारा उदयन को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया गया था। किस बौद्ध भिक्षुक के द्वारा उदयन को, जो कि पौरव वंश का शासक था, उसने जो, जो पौरव वंश का शासक था और ये वत्स का क्षेत्र है, ठीक है, वत्स के क्षेत्र में यानी कि जो वत्स महाजनपद है उसकी ही बात हो रही है, ठीक है, जिसकी राजधानी यहाँ पर निचक्षु ने कौशाम्बी बनाई थी। वत्स का ये शासक था। वत्स में जो है कि पौरव राजवंश यहाँ पर अब आ गया था जब बौद्ध धर्म आया था, उस दौरान की बात हो रही है। तो उदयन को बौद्ध धर्म में दीक्षित करने का कार्य किया था पिडोला ने, ठीक है, पिंडोला ने, आपको ध्यान देना है। इस तरह से इसको लिखेंगे पिंडोला, ठीक है, पिंडोला के द्वारा किया गया था। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। सातवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार यहाँ पर करना है। ऑप्शन ए है भास, महाकवि भास ने अपने नाटक, यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, ठीक है, जो नाटक यहाँ पर होगा वह इस तरह से लिखा गया जाएगा, स्वप्नन वासव दंतम, ठीक है, स्वप्न वासव दंतन दंतम, ठीक है, स्वप्न वासव दंतम रचना करी है भास के द्वारा। उसमें उदयन और वासव दत्ता की दंतक कथा, दत्त कथा यहाँ पर वर्णित है। ऑप्शन दूसरा है, बुद्ध के समय कुरु महाजनपद का राजा कौरव्य था, जिसका राज्य क्षेत्र मेरठ दिल्ली के क्षेत्र में विस्तृत था। ऑप्शन तीसरा है, पांचाल महाजनपद हिमालय की तलहटी से लेकर चंबा नदी और पूर्व में कौशल तथा पश्चिम में कुरु महाजनपद तक विस्तृत था। ऑप्शन चौथा है, राजस्थान का वर्तमान अलवर और भरतपुर जिला मत्स्य जनपद के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। तो ये कौन सा कूट इनमें से सही है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए पहला दूसरा तीसरा सही है, ऑप्शन बी पहला तीसरा चौथा सही है, ऑप्शन सी पहला दूसरा चौथा सही है, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी सही हैं। सही उत्तर की बात करते हैं तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, सभी के सभी यहाँ पर सही हैं। अगर पहले कथन की अगर हम बात करते हैं तो महाकवि भास के द्वारा स्वप्नम वासव दंतम की रचना यहाँ पर करी थी और जिसमें उदयन जो कि आपका हमने आपको बताया था कि पौरव वंश का जो है कि शासक था, वत्स जनपद का ये, वत्स महाजनपद का ये राजा रहा था, और वासव दत्ता जो कि उज्जैन यानी कि जो अवन, उज्जैन अवंती, अवंती ठीक है, अवंती उत्तरी, अवंती भी दो भागों में यहाँ पर विभाजित था। उत्तरी अवंती की राजधानी उज्जैन थी, दक्षिणी अवंती की राजधानी महिष्मती थी। तो अवंती जो था, अवंती की राजकुमारी वासव दत्ता की राजकुमारी के साथ उसका प्रेम प्रसंग यहाँ पर वर्णित किया गया है इस स्वप्न वासव दंतम में, ठीक है, स्वप्न वासव दंतम में उदयन और वासव दत्ता की प्रेम कथा वर्णित की गई है महाकवि भास के द्वारा, ठीक है। चलिए, और ये उज्जैन से संबंधित ये इन दोनों की कहानी है, ये दोनों प्रेम कथा है, ठीक है। कुरु जो महाजनपद है वो उस दौरान उसका जो शासक था बुद्ध के समय वो यहाँ पर कौरव्य था, बिल्कुल सही है। कौरव्य जो है कि बुद्ध के समय यहाँ पर कुरु महाजनपद का राजा था और उसका क्षेत्र इससे पहले भी बता चुके हैं कि मेरठ, दिल्ली और थानेश्वर के क्षेत्र में इसका विस्तृत था। इंद्रप्रस्थ इसकी राजधानी थी।
पांचाल महाजनपद हिमालय की तलहटी से लेकर के विस्तृत था, चंबा नदी तक ये जाता था, ठीक है, चंबल नदी तक, चंबा नदी नहीं चंबल नदी तक, ठीक है, राजस्थान के क्षेत्र चंबल नदी जो बहती है वहाँ तक की बात हो रही है। और उसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं कि पूर्व में कौशल और पश्चिम में इसकी सीमा जो कि कुरु जनपद तक विस्तृत थी, ठीक है। जो पांचाल जनपद था हमने बताया था कि बरेली, बदायूं और फारुखाबाद के क्षेत्र में था। पांचाल की जो है कि दो राजधानी थी, अहिच्छत्र और कामपिलाई, ठीक है। उत्तरी पांचाल की अहिच्छत्र थी, दक्षिणी पांचाल की कामपिलाई थी, ठीक है। चलिए, राजस्थान का जो वर्तमान का अल, अल, अलवर और भरतपुर जो क्षेत्र है वो मत्स्य महाजनपद था। मत्स्य महाजनपद के अंतर्गत आता है, बिल्कुल सही है। और मत्स्य महाजनपद की जो राजधानी थी वह आपको यहाँ पर ध्यान देना है, जो जयपुर है, ठीक, जयपुर के क्षेत्र में इसका विस्तार था और विराट नगर इसकी राजधानी थी। कहाँ पर? विराट नगर इसकी राजधानी थी। और मत्स्य जनपद जो है वो जयपुर राजस्थान के क्षेत्र में विस्तृत था, ठीक है। अलवर और भरतपुर के क्षेत्र में इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। अगले प्रश्न की तरफ, आठवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, सूरसेन महाजनपद को प्राचीन यूनानी लेखकों लेखों में सूरसेनोई तथा इसकी राजधानी मेथोरा कहा बताया गया है, ठीक है। सूरसेन महाजनपद की राजधानी को बताया गया है मेथोरा और सूरसेन महाजनपद को कहा गया है कि ये सूरसेनोई था, सूरसेनोई महाजनपद कहा गया है यूनानी ग्रंथों में, प्राचीन जो यूनानी ग्रंथ हैं। अश्वक महाजनपद गोदावरी नदी के तट पर तथा जो है कि अवंती महाजनपद पश्चिम में दक्कन के क्षेत्र में, मध्य दक, जो पश्चिम और मध्य दक्कन का क्षेत्र है वहाँ पर स्थित था। बिन बिंबिसार के समय मगध और अवंती के संबंध मैत्रीपूर्ण रहे थे और इस समय अवंती का राजा चंड प्रद्योत था। ऑप्शन डी है बौद्ध भिक्षुक महाकच्चायन, ठीक है, यहाँ पर ये अलग अलग हो रखे हैं, महाकच्चायन एक ही नाम है, महाकच्चायन के प्रभाव में आकर के अवंती राजा चंड प्रद्योत बौद्ध बन गया था। तो इन चार में से कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है। सही उत्तर की हम यहाँ पर बात करेंगे तो आपको यहाँ पर ध्यान देना, ऑप्शन बी बिल्कुल गलत यहाँ पर दिया गया है। पहला जो कथन है यहाँ पर सूरसेन महाजनपद को प्राचीन यूनानी ग्रंथों में बिल्कुल सही है, सूरसेनोई कहा गया है और सूरसेनोई की राजधानी मेथुरा बताया गया है। अभी हमने आपको बताया था कि सूरसेन की जो राजधानी थी वो मथुरा थी और मथुरा के आसपास का क्षेत्र में इसका साम्राज्य था, ठीक है। अश्वक की बात होती है, एकमात्र जो है कि महाजनपदों में दक्षिण के क्षेत्र में स्थित जो महाजनपद है वो अस्मक है और अस, अस्मक या अस, असक इसको कह लें, ठीक है, कुछ भी आप इसको कह सकते हैं, बहुत जगह इसको असक भी लिखा गया है, ठीक है, असक, असक और अस्मक, ठीक है, एक ही नाम है, आपको ध्यान देना है। गोदावरी के तट पर था, बिल्कुल ठीक है। और अवंती महाजनपद जो था वो पश्चिमी और मध्य दक्कन के क्षेत्र में था। पश्चिमी और मध्य दक्कन के क्षेत्र में नहीं था, बल्कि ये मालवा के क्षेत्र में था, ठीक है। मालवा के क्षेत्र में यहाँ पर रहा है, ना कि दक्कन के क्षेत्र में। तो अवंती कहाँ पर है? मालवा के क्षेत्र में स्थित है। अवंती के बारे में हमने अभी आपको यहाँ पर बताया हुआ था कि अवंती जो है वो पश्चिमी और मध्य मालवा के क्षेत्र में, उज्जैनी जो है कि उत्तरी अवंती की राजधानी, दक्षिणी अवंती की राजधानी महिष्मती थी, ठीक है। दो भागों में विभाजित था अवंती भी। बिंबिसार के समय मगध और अवंती के मैत्रीपूर्ण संबंध रहे थे और उस दौरान यहाँ का शासक रहा था चंड प्रद्योत। चंड प्रद्योत और बिंबिसार जो है कि वो समकालिक रहे हैं, आपको ध्यान देना है, ठीक है। बौद्ध भिक्षुक महाकच्छायन, ठीक है, महाकच्चायन, ठीक है, महाकच्चायन एक ही नाम है ये, एक में आप इसको मिलाना है आपको, ठीक है। यहाँ पर अलग अलग लिखे गए हैं। तो महाकच्चायन के प्रभाव में आकर के जो चंड प्रद्योत अवंती का राजा था वो बौद्ध धर्म में बौद्ध धर्म में दीक्षित हुआ था। पूछा जाएगा चंड प्रद्योत को बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म की दीक्षा किसने दी है? तो बौद्ध भिक्षुक महाकच्चायन ने दी है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको ध्यान देना है। और उदयन को जो बौद्ध धर्म की दीक्षा दी थी वो पिंडोला ने दी थी, ठीक है, पिंडोला, पिंडोला। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। आठ नौवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, रामायण से, रामायण से यहाँ पर ज्ञात होता है कि तक्षशिला नगर जो गांधार महाजनपद की राजधानी रही थी की स्थापना भरत पुत्र तक्ष ने की थी। कौटिल्य चाणक्य जिनको कहा जाता है ने कंबोज को वार्ता शस्त्रोपरजीवी संघ, वार्ता शस्त्रोपरजीवी संघ नाम से वर्णित किया है। ऑप्शन सी है, प्राचीन भारत में सोलह महाजनपदों में से आठ महाजनपद वर्तमान में उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इन चार कथनों में से आपको बताना है कौन सा कथन सही नहीं है। इसका उत्तर की अगर हम बात करते हैं तो उपरोक्त डी बिल्कुल यहाँ पर है, ये सभी के सभी सही हैं। आपको सही कथन यहाँ पर बताना था तो सभी के सभी कथन यहाँ पर क्या है, सही हैं। देखिए रामायण काल से हमें जानकारी मिलती है कि जो तक्षशिला यहाँ पर गांधार की राजधानी थी, तक्षशिला पेशावर और पाकिस्तान का जो रावलपिंडी का क्षेत्र है वहाँ पर के क्षेत्र में गांधार जनपद था, पेशावर और रावलपिंडी के क्षेत्र में तक्षशिला इसकी राजधानी थी। और जिसकी स्थापना यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जो भरत थे, भरत के पुत्र यहाँ पर तक्ष के द्वारा किया गया है, ऐसी जानकारी मिलती है रामायण से, ठीक है, तक्ष के द्वारा। और इसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं कि चाणक्य का जो, चाणक्य के अर्थशास्त्र में चाणक्य ने जो कहा गया कंबोज, कंबोज जो था वो दक्षिण कश्मीर के क्षेत्र में राजौरी और जो हजारा का क्षेत्र है वहाँ पर था कंबोज महाजनपद। तो कंबोज की राजधानी रही थी राजपुर या हाटक, ठीक है, राजपुर या हाटक रही है। और कंबोज को कहा गया है वस वार्तो शस्त्रों परजीवी, यानी कि शस्त्रों के द्वारा शस्त्रों को बेच करके अपने जीवन का निर्वाह करने वाला संघ बताया गया है कंबोज को, ठीक है, शस्त्रों को बेच करके अपने जीवन का निर्वाह करने वाला संघ संघ बताया गया, राज्य बताया कंबोज को चाणक्य ने, ठीक है, कौटिल्य ने। प्राचीन भारत में सोलह महाजनपदों में से आठ महाजनपद उत्तर प्रदेश जनपद में, उत्तर प्रदेश राज्य में बिल्कुल ठीक है। और उत्तर प्रदेश राज्य में जो जनपद यहाँ पर आते हैं आपको ध्यान देना है, काशी आएगा, ठीक है, कौशल आएगा, काशी, कौशल, पांचाल, कुरु, मल्ल और वत्स, और सूरसेन भी यहाँ पर आएगा, ठीक है। सूरसेन हो गया, पांचाल हो गया, मल्ल हो गए, वत्स हो गए, कुरु हो गए, काशी हो गया और कौशल हो गया। ये आठ आपको ध्यान देने हैं महाजनपद जो कि उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में स्थित हैं, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, दसवां प्रश्न पूछा जा रहा है, निम्नलिखित से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। एक तरफ राज्य दिए, ये गणराज्य दिए गए हैं, दूसरी तरफ जो है कि उनके जो वंश रहे थे उनके बारे में बात करी गई, करी गई है। सुमसुमारगिर के भग्ग थे, अलकप्प के बुल्ली थे, राम राग गाम के, ठीक है, राम गाम के या राग गाम के जो है कि आपको ध्यान देना है कि शाक्य थे, पिपलीवन के मौर्यन थे। तो कौन यहाँ पर सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है इनमें से। राग गाम के ऑप्शन जो सी बिल्कुल सही होगा, ठीक है, ये यहाँ पर सुमेलित नहीं है। यहाँ पर शाक्य नहीं थे। शाक्य कहाँ के थे? शाक्य थे आपके कपिलवस्तु के, कपिलवस्तु के शाक्य थे, ठीक है। कहाँ के शाक्य थे? कपिलवस्तु के शाक्य थे। और जो राम गाम के थे, राम गाम के जो थे वो आपके थे कोलीय, कोलीय वंश यहाँ पर था, ठीक है। कोलीय लोगों के द्वारा यहाँ पर गणतंत्र की स्थापना करी थी। सुमसुमारगिर के भग्ग थे, बिल्कुल ठीक है, सुमसुमारगिर के भग्ग थे। शाक्य यहाँ पर कपिलवस्तु के थे, और जो बुली जो थे वो अलकप्प के थे, ठीक है। अलकप्प के कौन थे? बुली थे। पिपलीवन के कौन थे? मौर्य थे, पिपलीवन के मौर्य थे। पावा और पावा के मल्ल कुशीनगर के मल्ल, ठीक है। पावा और कुशीनगर के क्या थे? मल्ल थे। जो कालाम थे, कालाम, कालाम कहाँ के थे? केशपुंत के कालाम थे, ठीक है। केशपुंत के कौन थे? कालाम थे। और एक और वैशाली, वैशाली के कौन थे? लिच्छवी थे, ठीक है, वैशाली के लिच्छवी थे। और मिथिला के कौन थे? मिथिला, मिथिला के कौन थे? मिथिला के विदेह थे। विदेह कहाँ के थे? मिथिला के। विदेह मिथिला के, लिच्छवी वैशाली के, मौर्य पिपलीवन के, पावा और कुशीनगर के मल्ल, और शाक्य कपिलवस्तु के, भग्ग जो है कि सुमसुमारगिर के, बुली जो है कि अलकप्प के, केशपुंत के जो थे वो कालाम जो है वो केशपुंत के थे, कोलीय जो थे वो आपके राम गाम के थे, ठीक है। चलिए रा, राग गाम के थे, ठीक है। ग्यारहवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। ग्यारह प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए है जैन ग्रंथों में हर एक वंश का संस्थापक बिंबिसार को श्रेणी यहाँ पर कहा गया है। महावंश के अनुसार बिंबिसार पंद्रह वर्ष की अठारह वर्ष की आयु में मगध के सिंहासन पर बैठा था। ऑप्शन सी है, बिंबिसार ने लिच्छवी गणराज्य के शासक चेटक की पुत्री चेलना से विवाह करके मगध की उत्तरी सीमा को सुरक्षित किया था। बिंबिसार ने मंद्र राज्य के साथ मधुर संबंध स्थापित करके करने के लिए राजकुमार, मंद्र राजकुमारी छेमा से विवाह किया था। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है इन चार कथनों में से। सही उत्तर की बात करते हैं तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही नहीं है, ये यहाँ पर गलत दिया गया है। अगर पहले कथन की बात करते हैं तो जैन ग्रंथ, जैन साहित्य में जो हर्यक वंश का संस्थापक है वो बिंबिसार को कहा गया है और हर्यक वंश की स्थापना लगभग जो है कि पाँच सौ चौवन ईसा पूर्व के दौरान यहाँ पर की गई थी, ठीक है। कब की गई थी? पाँच सौ चौवन ईसा पूर्व के दौरान यहाँ पर की गई थी हर्यक वंश की स्थापना। मोस्ट इंपोर्टेंट आपको यहाँ पर ध्यान देना है, ठीक है। और इसके अलावा हम यहाँ पर देखते हैं कि जो बिंबिसार था, बिंबिसार ने यहाँ पर अनेक जो उस दौरान के राजवंश थे, जो महाजनपद थे, उनके साथ अपने मधुर संबंध स्थापित करे और शादी करी। तो उसी में से हम देखते हैं कि लिच्छवी की जो राजकुमारी यहाँ पर थी चेलना, चेलना के साथ विवाह किया था, उत्तरी सीमा उसके बाद सुरक्षित बन गई थी। और मंद्र जो कि पंजाब के क्षेत्र में जो महाजनपद था मंद्र, ठीक है, पंजाब के क्षेत्र में, वहाँ की राजकुमारी छेमा से विवाह किया था, ठीक है, पंजाब की राजकुमारी छेमा मद्र राज्य की जो कि पंजाब के क्षेत्र में था, और लिच्छवी राजकुमारी चेलना से इसने विवाह किया हुआ था, ठीक है। और जो महावंश यहाँ पर जैन जो ग्रंथ धर्म ग्रंथ है जैनों का, तो उसमें यहाँ पर बिंबिसार की आयु 18 वर्ष नहीं बताई गई है, बल्कि 15 वर्ष के दौरान ये शासन साम्राज्य में बैठा हुआ था, ऐसा कहा गया है, ठीक है, 15 वर्ष के दौरान, ठीक है, 15 वर्ष की आयु में। और जो हर्यक वंश यहाँ पर है, हर्यक वंश की स्थापना आपको ध्यान देना, अभी थोड़ा सा हमसे मिस्टेक हुआ है, पाँच सौ चौवालीस ईसा पूर्व में की गई थी, ठीक है, पाँच सौ पैंतालीस, पाँच सौ चौवन अभी हमने बोला था, पाँच सौ चौवन नहीं है ये, पाँच सौ चौवालीस होगा, ठीक है, पाँच सौ चौवालीस ईस्वी के दौरान ये अपने शासन पर बैठा था और हर्यक वंश की स्थापना करी थी पंद्रह वर्ष की आयु में बिंबिसार ने। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। बारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही कथन आपको देखने हैं और कूट के आधार पर सही उत्तर आपको चुनना है। पहला कथन यहाँ पर है, बिंबिसार ने अंग के शासक ब्रह्मदत्त को पराजित करके अंग अंग को मगध साम्राज्य में मिला लिया था। ऑप्शन दूसरा है, बिंबिसार के बिंबिसार को उसके पुत्र अजातशत्रु के द्वारा कारागार में डालने का उल्लेख जैन और बौद्ध ग्रंथों में मिलता है। ऑप्शन तीसरा है, विनय पटक के विनय पिटक के अनु से जानकारी मिलती है कि बिंबिसार ने बेलुवन नामक जो उद्यान था वो बुद्ध और संघ संघ के जो है कि निमित्त प्रदान यहाँ पर किया था। इसके अलावा चौथा जो कथन यहाँ पर है, बिंबिसार द्वारा चंबा के ब्राह्मणों को वहाँ की संपूर्ण आमदनी दान करने की जानकारी दीर्घ निकाय से मिलती है।
तो देखिए इसका जो सही उत्तर आपको चुनना है, कूट के आसार आधार पर पहला जो ऑप्शन है, पहला, तीसरा, चौथा सही है। दूसरा जो है बी वाला जो कथन यहाँ पर है, कहा गया है कि पहला, दूसरा और चौथा सही है। सी वाला ऑप्शन है केवल दूसरा सही है। डी वाला ऑप्शन है उपरोक्त सभी सही है। देखिए जो इसका जो सही उत्तर होगा, सभी के सभी यहाँ पर सही हैं, उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। पहले कथन की बात करते हैं तो बिंबिसार के समय जो है कि जो ब्रह्मदत्त था वो अंग का राजा था और अंग के राजा को पराजित करके मगध में मिला लिया था बिंबिसार ने अंग को, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि बिंबिसार का जो पुत्र था अजातशत्रु, उसके द्वारा यहाँ पर अजातशत्रु को कारागृह में डाल दिया गया था और अजातशत्रु लगभग चार सौ बयानबे ईसा पूर्व शासक बना था, ठीक है। चार सौ बयानबे ईसा पूर्व अजातशत्रु शासक बना था। दूसरा शासक था हर्यक वंश का, अपने पिता की हत्या बाद में इसने कर दी थी। अपने पिता की हत्या करके साम्राज्य यानी कि सत्ता को प्राप्त करने के कारण हर्यक वंश को पितृहंता वंश भी कहा जाता है, ठीक है। पितृहंता वंश भी कहा जाता है हर्यक वंश को, ठीक है। चलिए, और इसका उल्लेख यहाँ पर जैन और बौद्ध दोनों ग्रंथों में यहाँ पर है। विनय पिटक जो यहाँ पर है, विनय पिटक जो है कि बौद्ध धर्म का जो ग्रंथ है उसके अनुसार पर जो बिंबिसार यहाँ पर था उसने बेलुवन नामक एक उद्यान था, उसको यहाँ पर बुद्ध और संघ को के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए दान दे दिया था, ठीक है। बुद्ध और संघ के निमित्त यहाँ पर दे दिया था बेलुवन उद्यान को बिंबिसार ने। बिंबिसार के द्वारा चंपा के जो ब्राह्मण थे उनको यहाँ पर संपूर्ण आमदनी यहाँ पर दान कर दी गई थी, ऐसी जानकारी दीर्घ निकाय से मिलती है, ठीक है। बिंबिसार के द्वारा चंपा क्षेत्र की जो संपूर्ण जो आमदनी थी वहाँ पर के क्षेत्र में वह यहाँ पर ब्राह्मणों को दान कर दी थी, ठीक है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। तेरहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए है आरंभिक संघर्षों के बाद मगध के शासक अजातशत्रु, यहाँ पर मिस्टेक हो गया रखा है, यहाँ पर एक कौशल होना चाहिए था, ठीक है। कौशल शासक प्रसेनजीत के मध्य संधि हुई थी, अजातशत्रु और कौशल शासक जो है कि प्रसेनजीत के मध्य संधि हुई थी, ऐसा कहा गया है। ऑप्शन बी यहाँ पर है गंगा और सोन नदी के संगम पर पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी है शैशुनाग वंश की स्थापना शिशुनाग, शिशुनाग को के संस्थापक शिशुनाग को, शिशुनाग को महावंश की टीका में लिच्छवी राजा के, लिच्छवी राजा का जो वैश्या पत्नी है उससे उत्पन्न यहाँ पर बताया गया है। ऑप्शन डी है अवंती के, अवंती पर विजय प्राप्त कर शिशुनाग ने मगध साम्राज्य की सीमा को पश्चिमी मालवा तक पहुँचा दिया था, यानी कि मालवा के क्षेत्र तक अपने साम्राज्य का विस्तार कर लिया था अवंती को जीत करके शिशुनाग ने। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है।
अगर बात करते हैं तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, ठीक है। कौन सा कथन सही होगा? ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा, क्योंकि पहले कथन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो आरंभिक संघर्ष हुए थे मगध और कौशल के मध्य में, तो उसके बाद यहाँ पर अजातशत्रु और प्रसेनजीत के मध्य यहाँ पर संधि हुई थी, जिसके बाद जो है कुछ समय के लिए दोनों मध्य दोनों के बीच जो है कि मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित हुए और वैवाहिक संबंध भी स्थापित हुए। सोन नदी की जो सोन नदी और गंगा नदी के जो तट पर जो यहाँ पर कहा गया कि पाटलिपुत्र की जो स्थापना यहाँ पर की गई है वो उदयन ने करी है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल जो है कि आपको ध्यान देना है कि ये उदयन के द्वारा नहीं की गई है, बल्कि जो यहाँ पर ये शासक होना चाहिए था वह उदयन होना चाहिए था, उद उदयन नहीं था, उदयन था, ठीक है, उदयन। यहाँ पर जो उदयन ये है, ये उदयन तो हमने आपको बताया कि पौरव वंश का राजा रहा है, जो कि वत्स जनपद में शासक रहा था, वत्स जनपद का। लेकिन जो उदयन उदयन है वो आपके हर्यक वंश का शासक रहा है, ठीक है। किस वंश का? हर्यक वंश का यह शासक रहा है उदयन। तो उदयन के द्वारा स्थापित की गई है पाटलिपुत्र नगर की स्थापना और इसको राजधानी यहाँ पर बनाया था, जो कि गंगा और सोंग नदी के संग, सोन नदी के संगम पर रहा है, ठीक है। उदयन है ना कि उदयन, ठीक है। उदयन जो कि वत्स्य का राजा था, जो कि पौरव वंश से संबंधित रहा था, जबकि उदयन हर्यक वंश से संबंधित रहा है, ठीक है। शिशुनाग वंश की स्थापना जो है कि शिशुनाग ने करी थी, बिल्कुल सही है। महावंश की टीका में इसको जो है कि लिच्छवी राजा की वैश्या पत्नी से उत्पन्न हुआ माना गया है, ये भी बिल्कुल यहाँ पर सही है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं कि जो अवंती था, अवंती पर विजय प्राप्त करने के बाद जो शिशुनाग ने मगध साम्राज्य की सीमाओं को पश्चिमी मालवा तक पहुंचा दिया गया था, तो ये भी यहाँ पर बिल्कुल सही है। पूछा जाएगा कि अवंती पर विजय प्राप्त करने के बाद किस राजा ने, किस मगध शासक ने मगध साम्राज्य की सीमा पश्चिमी मालवा तक पहुंचाई, मगध साम्राज्य का विस्तार मालवा तक किया, तो वो शिशुनाग था, ठीक है। चलिए चौदहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, शिशुनाग ने गिरिव्रज राजगृह जिसको कहा गया है कि अतिरिक्त वैशाली को अपनी दूसरी राजधानी बनाया था, जो बाद में प्रधान राजधानी बनी। पुराणों में कालाशोक को काकवर्ण कहा गया है, जिसने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र स्थानांतरित की। तीसरा जो कथन है ऑप्शन सी, कहा जा रहा है कि तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन वैशाली में कालाशोक के समय में हुई थी। चौथा जो कथन है ऑप्शन डी, द्वितीय बौद्ध संगीति में बौद्ध संप्रदाय, बौद्ध दो संप्रदायों में इस स्थविर और महासंघिक में विभाजित हो गया था। तो इन चार कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है। सही उत्तर की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा, ये यहाँ पर गलत दिया गया है। शिशुनाग ने जो है गिरिव्रज के अलावा वैशाली को जो है कि अपनी राजधानी यहाँ पर बता, अपनी राज, दूसरी राजधानी यहाँ पर बनाया था वैशाली को, ठीक है। वैशाली को जो वज्जी संघ की राजधानी रही थी वैशाली, वज्जी के क्षेत्र में, क्योंकि यहाँ पर बड़ा लगातार विद्रोह हो रहा था तो इसलिए वैशाली को भी दूसरी राजधानी बनाया था शिशुनाग ने, ठीक है। गिरिव्रज पहली राजधानी थी, उसके बाद शिशुनाग ने जो है कि दूसरी राजधानी बनाई थी अपनी वैशाली, ठीक है। पुराणों में जो कालाशोक है उसको यहाँ पर काकवर्ण कहा गया है, और कालाशोक जो है कि वो किसका शासक, किस राजवंश से संबंधित है? शैशुनाग वंश से ही संबंधित है। शिशुनाग के बाद काकवर्ण यानी कालाशोक यहाँ पर शासक बनता है, ठीक है। और इसने अपनी राजधानी यहाँ पर पाटलिपुत्र स्थानांतरित कर दी, बिल्कुल ठीक है। पाटलिपुत्र इसने अपनी राजधानी स्थापित कर ली थी। इसका जो शासनकाल था लगभग तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व के दौरान इसका शासनकाल देखने को मिलता है, तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व में, ठीक है। पाटलिपुत्र इसने राजधानी स्थानांतरित कर दी थी, कहाँ से? वैशाली और गिरिव्रज से, ठीक है। तृतीय बौद्ध संगीत जो है वो आ, कहा गया है कि कालाशोक के समय में यहाँ पर हुई थी, तो जो यहाँ पर बिल्कुल गलत है। तृतीय बौद्ध संगीत जो है वो अशोक के समय में हुई थी, ना कि कालाशोक के समय। कालाशोक के समय द्वितीय बौद्ध संगीत हुई थी, जो कि समय यहाँ पर रहा था तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, ठीक है। तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में द्वितीय बौद्ध संगीत हुई थी कालाशोक के समय। तृतीय बौद्ध संगीत हुई थी अशोक के समय, जो कि समय रहा था दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व का, ठीक है। दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में तीसरी बौद्ध संगीत हुई थी। दूसरी बौद्ध संगीत तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी कालाशोक के समय। अगर उस दौरान के जो यहाँ पर अध्यक्ष रहे थे उनकी अगर हम बात करते हैं तो द्वितीय बौद्ध संगीत जो कालाशोक के समय हुई थी तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, उस दौरान जो शासक हुआ था वो जो अध्यक्ष रहे थे वो रहे थे सुबुकामी। कौन रहे थे? सुबुकामी, ठीक है। सुबुकामी यहाँ पर अध्यक्ष रहे थे। सुबुकामी ने दूसरे बौद्ध संगीत की अध्यक्षता करी थी। तीसरे बौद्ध संगीत की अध्यक्षता मोंगली पुत्र तिस्स के द्वारा की गई थी, ठीक है। मोंगली पुत्र तिस्स के द्वारा अशोक के समय जो तृतीय बौद्ध संगीत आयोजित की गई थी दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में, उसकी अध्यक्षता करी थी। चतुर्थ बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था पहली ईस्वी के दौरान, पहली सदी जब ईस्वी आ जाती है शताब्दी की, उस दौरान किया गया था कुंडलवन में। कनिष्क के समय ये बौद्ध संगीत आयोजित की गई थी चौथी कनिष्क के समय, और यहाँ पर जो अध्यक्षता करी गई थी वो वसुमित्र के द्वारा करी गई थी, वसुमित्र के द्वारा। और अश्वघोष यहाँ पर उपाध्यक्ष रहे थे। कौन से? अश्वघोष यहाँ पर उपाध्यक्ष रहे थे चतुर्थ बौद्ध संगीत में कनिष्क के समय कुंडलवन कश्मीर में पहली शताब्दी में इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। द्वितीय बौद्ध संगीत बता चुके हैं, कालाशोक के समय हुई थी और इसी दौरान यहाँ पर बौद्ध संप्रदाय दो संप्रदायों में विभाजित हो गया था। एक तो स्थिवर में, ठीक है, स्थविर में, स्थविर और दूसरे महासंघिक, ठीक है, महासंघिक और स्थविर में बौद्ध धर्म जो है कि दो संप्रदाय में किसके शासनकाल में बटा है, तो कालाशोक के काकवर्ण के शासनकाल में बटा है, द्वितीय बौद्ध संगीत में, जो कि तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में आयोजित की गई थी और जो है कि हम आपको बता चुके हैं कि इसकी अध्यक्षता सुबुकामी ने करी थी। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। पांचवा प्रश्न आप, पंद्रहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। पहला यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, महाबोधि वंश के अनुसार महापद्मानंद ने शैशुनाग वंश का अंत करके नंद वंश की स्थापना करी थी। ऑप्शन बी यहाँ पर है, पुराणों के अनुसार महापद्मानंद को शैशुनाग वंश के अंतिम जो राजा महानंदिनी की प, की जो है कि क्षुद्र पत्नी से उत्पन्न मान हुआ माना गया है। नंद वंश में नौ कुलों के राजाओं का, नौ राजाओं के होने के कारण इसको नवनंद वंश भी कहा जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पर है, महापद्मानंद ने एक छत्र शासन की स्थापना करके एक राट की उपाधि धारण करी थी। तो इसका जो सही उत्तर यहाँ पर होगा ये आपको बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना था। सही उत्तर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो होगा वो ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर, ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पर सही होगा, ठीक है। ऑप्शन कौन सा होगा, ए बिल्कुल यहाँ पर सही होगा, बी नहीं होगा, ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। ये यहाँ पर गलत दिया गया क्योंकि महाबोधि के वंशम जो कि आपका जैन धर्म से संबंधित ग्रंथ रहा है महाबोधि वंशम, तो उसमें जो शैशुनाग वंश की, वंश का जो है कि अंत करके जो कहा गया कि नंद वंश की स्थापना करी उसमें महापद्मानंद उल्लेखित नहीं है। यहाँ पर है उग्रसेन, क्या है, उग्रसेन के द्वारा कहा गया है कि शिशुनाग वंश का अंत करके नंद वंश की स्थापना करी थी। महापद्मानंद शब्द का उल्लेख वहां पर नहीं है, उग्रसेन नाम वर्णित है, ठीक है। महाबोधि में महापद्मानंद को किस नाम से संबोधित किया गया है, उग्रसेन नाम से संबोधित किया गया, ना कि महापद्मानंद से। महापद्मानंद नाम से उसको पुराणों में संबोधित किया गया है। कहाँ पर, पुराणों में संबोधित किया गया है। और उग्रसेन और महापद्मानंद एक ही हैं, तो इसीलिए महापद्मानंद को ही उग्रसेन कहा जाता है, उग्रसेन को ही महापद्मानंद कहा जाता है। उग्रसेन शब्द प्रयुक्त हुआ महापद्मानंद के लिए महाबोधि वंश में, जो कि जैन धर्म से संबंधित ग्रंथ है। पुराणों में कहा गया महापद्मानंद, जो कि शैशुनाग वंश की जो अंतिम राजा था, जो, जो कि महानंदिनी था, उसकी जो है कि क्षुद्र पत्नी से उत्पन्न माना गया है महापद्मानंद को। नंद वंश में नौ राजा यहाँ पर थे, स्वयं महापद्मानंद, उसके बाद इसका जो, जो आठ अन्य पुत्र थे उसमें जो है कि पांडुगति, दशा, धनानंद हो गया, कैव्रत हो गया, राष्ट्रपाल हो गया, भूतपाल हो गया, कैव्रत हो गया, ये दशा सिद्धि का ये अनेक राजा थे, अनेक इसके भाई थे। धनानंद के आठ भाई थे और एक स्वयं उसके पिता थे। दो नौ राजा होने के कारण इसको नवनंद कहा जाता है, ठीक है। महापद्मानंद ने एक छत्र की, एक छत्र शासन की स्थापना करी थी और एक राट की उपाधि करी थी, एक राट की उपाधि उसने धारण करी हुई थी। बढ़ेंगे सोलहवें प्रश्न की तरफ। आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ऑप्शन ए है महापद्मानंद द्वारा उन्मूलित राजवंशों में पांचाल, इक्ष्वाकु, मैथिलीय, कुरु राज्य शामिल थे। उन्मूलन यानी कि समूल क्षत्रिय राजवंश का नाश यहाँ पर कर दिया था महापद्मानंद ने, जिसमें पांचाल का भी नाश कर दिया था, इक्ष्वाकु का भी नाश कर दिया था, मैथिली का भी नाश कर लिया था और कुरु का भी नाश कर दिया था। ऑप्शन बी है खारवेल के हाथी गुफा अभिलेख से महापद्मानंद के कलिंग विजय की जानकारी मिलती है। ऑप्शन सी है तमिल और सिंहली ग्रंथों में यूनानी सिंहली ग्रंथों में यूनानी लेखकों के द्वारा तमिल ग्रंथ हैं, सिंहली ग्रंथ हैं और उसके अलावा जो यूनानी लेखक हैं उनमें अग्रमीज यानी धनानंद के लिए प्रयुक्त हुआ है अग्रमीज शब्द यूनानी लेखकों में, यूनानी लेखों में, तो इसकी अतुल्य संपत्ति की सूचना हमें मिलती है। ऑप्शन डी यहाँ पर है प्रसिद्ध जो व्याकरणाचार्य हैं पाणिनि, वह महापद्मानंद के मित्र रहे थे। तो इन में आपको विचार करना यहाँ पर है कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है ये आपको बताना है, या कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। इनमें से यहाँ पर ऑप्शन थोड़ा सा मिस हो रखे हैं तो इसीलिए आपको यहाँ पर स्वयं ऑप्शन बनाने हैं कि पहला, दूसरा, तीसरा सही है, चौथा, पांचवा, छठा जो है कि इनमें से कौन सा कथन है इन चारों में से, ठीक है। देखिए इनमें सभी के सभी कथन यहाँ पर क्या है, सही दिए गए हैं। अगर बात करते हैं तो जो महापद्मानंद ने एक राट की उपाधि धारण करी थी, एक छत्र शासन की स्थापना करके, उसमें हम देखते हैं कि जो जिन राजवंशों का उसने समूल नाश कर दिया था महापद्मानंद ने, उसमें से पांचाल रहे थे, इक्ष्वाकु रहे थे, मैथिली रहे थे, कुरु रहे थे। इसके अलावा जो है कि कौशल भी यहाँ पर रहा था, सूरसेन रहा था, कलिंग यहाँ पर रहा था, ठीक है। कलिंग, कलिंग को भी इसी ने विजय कर लिया था। कलिंग के क्षेत्र में जो है कि अशोक से पहले कलिंग को जीतने वाला एकमात्र जो है कि शासक रहा था महापद्मानंद, तो कलिंग क्षेत्र को जीत लिया था। अश्वक जीत लिया था, अश्वक जो कि गोदावरी के नदी के तट के पास है अश्वक, उसको भी यहाँ पर जीत लिया था, ठीक है। बहुत सारे राजवंशों का नाश इसने कर दिया था, जिसमें कि मुख्य रूप से आपको ध्यान देना है पांचाल हो गया, इक्ष्वाकु, मैथिली, कुरु और जो है कि कौशल, कौशल नहीं कासेय हो गया, ठीक है, कासेय, कासेय वंश है, ठीक है, कौशल नहीं होगा, कासेय यहाँ पर होगा, सूरसेन हो जाएगा और अश्वक हो जाएगा और कलिंग हो गया, कलिंग हो जाएगा, ठीक है, कलिंग उड़ीसा का क्षेत्र वाला। हाथी गुफा अभिलेख से यहाँ पर हमें जानकारी मिलती है कि इसके कलिंग विजय की, और हाथी गुफा अभिलेख से ही हमें ये जानकारी मिलती है जो कि खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख है, चेदी वंश का राजा रहा है खारवेल, तो इसी के हाथी गुफा अभिलेख से जानकारी मिलती है कि जो महापद्मानंद था उसने कलिंग विजय प्राप्त करी थी और वहाँ पर एक नहर भी खुदवाई थी इसने, ठीक है, नहर भी खुदवाई थी कलिंग के क्षेत्र में। तमिल और सिंहली ग्रंथों के अलावा यूनानी लेखकों ने धनानंद को अग्रमीज कहा गया है। यूनानी लेखकों में धनानंद को अग्रमीज शब्द से उल्लेखित किया गया है, जो कि उग्रसेन का पुत्र यहाँ पर बताया गया है, और उसकी अतुल्य संपत्ति यानी कि इसके धन धान्य की यहाँ पर चर्चा की गई है कि ये बहुत ही एक रिहायशी राजा था, इसके पास बहुत ज़्यादा स्वर्ण भंडार और बहुत ज़्यादा संपत्ति थी, ठीक है। व्याकरण जो आचार्य हैं, व्याकरणाचार्य पाणिनि, वह यहाँ पर महापद्मानंद के मित्र रहे थे, ठीक है, ये भी बिल्कुल सही है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। सत्रहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, वररुचि वररुचि, उपवर्ष और कात्यायन जैसे विद्वानों का जन्म किस राजवंश के शासनकाल में हुआ था? मोस्ट इंपोर्टेंट है ये तीन के तीन जो महान विद्वान है, बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं, ठीक है। कौन से? कात्यायन हो गए, उपवर्ष हो गया और वररुचि हो गए। तो इनका जन्म किस राजवंश के दौरान हुआ था? हर्यक राजवंश, नंद राजवंश, मौर्य राजवंश या शैशुनाग राजवंश? तो इन चार राजवंश में से आपको सही उत्तर बताना है। सही उत्तर की बात करें तो नंद वंश के दौरान ही जो है वरुचि, उपवर्ष उपवर्ष और कात्यायन जैसे विद्वानों का जन्म हमें देखने को मिलता है नंद राजवंश में ही, ठीक है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, नंद वंश के शासक निम्नलिखित में से किस मत के पोषक थे? नंद वंश के शासक किस मत को मानते थे? ऑप्शन ए ब्राह्मण मत को, ऑप्शन बी बौद्ध मत को, ऑप्शन सी जैन मत को, ऑप्शन डी शैव मत को। देखिए जो सही उत्तर यहाँ पर होगा जैन मत को ये मानते थे, जैन धर्म के पोषक रहे थे, जैन धर्म के ये मानने वाले रहे थे नंदवंश, ठीक है। चलिए बौद्ध नंदवंश को जो है कि मौर्य शासक ने भी माना था, चंद्रगुप्त मौर्य ने। हालांकि जो है कि बाद में हम देखते हैं कि दशरथ और जो अशोक है, ठीक है, दशरथ, अशोक के बाद दशरथ शासक बनता है, तो दशरथ और अशोक जो है कि दोनों ने ही बौद्ध धर्म को अपनाया हुआ था, ठीक है। चलिए और शैव वंश के संस्थापक यहाँ पर रहे थे जो आपके बिंबिसार था और जो हर्यक वंश था वो यहाँ पर शैव वंश के संस्थापक, शैव वंश को मानते थे, बाद में वो वो भी बौद्ध धर्म को मानने लगे थे, ठीक है। उन्नीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, साकटाल, ठीक है, साकटल, साक टाल, ठीक है, साकटाल और स्थूलभद्र निम्नलिखित में से किस नंद वंश के जैन अमात्य थे? साकटाल और स्थूलभद्र जो थे वो जैन अमात्य थे, तो ये किसके, किस नंद राजा के रहे थे? ऑप्शन ए महापद्मानंद के, ऑप्शन बी राष्ट्रपाल के, ऑप्शन सी कैव्रत के, ऑप्शन डी धनानंद के। तो देखिए इसमें से राजा तो दो ही बने हुए हैं, धनानंद और महापद्मानंद के बारे में ज़्यादा जानकारी मिलती है, ये तो उसके अनुज थे तो वो छोटे-छोटे राज्यों में यहाँ पर शासन करते थे। तो धनानंद के ये रहे थे, आमात्य रहे थे साल टाक टाल और वहीं पर स्थूलभद्र, ठीक है, साल टाल और स्थूलभद्र मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये दोनों ही जैन आमात्य रहे थे, जैन धर्म के संस्थापक, जैन धर्म के पोषक रहे थे। कौन? आपके नंदवंश, ठीक है, नंदवंश के राजा। आखिरी प्रश्न, बीसवां प्रश्न पूछा जा रहा है आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए एक तरफ यहाँ पर दिए गए हैं जनपद दिए गए हैं, दूसरी तरफ जो है कि उनकी राजधानी दी गई है। मल्ल की राजधानी श्रावस्ती, बज्जी की राजधानी जनकपुरी। ऑप्शन सी यहाँ पर है अश्वक की राजधानी पोटिन, कंबोज की राजधानी राजपुर। तो इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं ये आपको बताना है। सही उत्तर की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही नहीं है। मल्ल की जो राजधानी यहाँ पर है, एक तो यहाँ पर मल्ल की राजधानी जो है कि पावापुरी थी और दूसरी मल्ल की राजधानी यहाँ पर थी कुशीनगर, ठीक है, कहाँ पर थी? कुशीनगर और पावापुरी। तो श्रावस्ती तो है ही नहीं, तो श्रावस्ती जो राजधानी रही है वो कौशल की रही है। कौशल में भी दक्षिणी कौशल की राजधानी श्रावस्ती रही है, उत्तरी कौशल की, उत्तरी कौशल की राजधानी श्रावस्ती और दक्षिणी कौशल की राजधानी कहाँ पर रही है, आपको ध्यान देना है, ठीक है। दक्षिणी कौशल की राजधानी रही है आपकी साकेत और उत्तरी उत्तरी कौशल की रही है आपकी श्रावस्ती, ठीक है, ध्यान देना है। उत्तरी कौशल की कौन सी रही है? श्रावस्ती रही है और दक्षिणी कौशल की रही है साकेत। तो ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पर गलत है, ये सुमेलित नहीं है। वज्जी की राजधानी जनकपुरी थी। वज्जी भी बहुत सारे क्षेत्रों में विभाजित हुआ था, जिसकी अलग अलग राजधानियाँ थी। एक की राजधानी मिथिला थी, किसी की राजधानी जनकपुरी थी और किसी की राजधानी यहाँ पर क्या थी? वैशाली, ठीक है। वज्जी तीन प्रमुख अलग अलग भागों में विभाजित था, जिसमें एक की राजधानी मिथिला, विदेह जो था उसकी मिथिला, मिथिला के विदेह, ठीक है, और उसके बाद वैशाली, वैशाली के लिच्छवी, ठीक है, और एक की थी जनकपुरी, ठीक है। चलिए, अश्वक बता चुके हैं कि जो अश्वक यहाँ पर था गोदावरी के तट पर आंध्र प्रदेश के क्षेत्र में, पोतन इसकी राजधानी थी, पोतन या पोटिल, ठीक है, पोतन भी आप इसको कह सकते हैं, पोतन या पोटिल, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको ध्यान देना है, ठीक है। कंबोज की राजधानी यहाँ पर थी राजपुर, और कंबोज जो क्षेत्र है वो दक्षिणी कश्मीर के क्षेत्र में, राजौरी हजारा का क्षेत्र में था, और इसकी राजधानी थी हाटक भी इसको कहा जाता है, ठीक है, राजपुर या हाटक पोटन की राजधानी रही है, ठीक है। लगभग जितने भी यहाँ पर महाजनपद उभर करके आए थे उन सारे जनपदों के बारे में हमने चर्चा यहाँ पर कर ली है। उम्मीद है ये वीडियो का अंक आपको पसंद आया होगा। वीडियो से संबंधित किसी भी तरह के सुधार को लेकर के सुझाव हो, वीडियो में त्रुटि को लेकर के कोई आपके मन में कुछ संदेह हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें, ताकि हम अपने आने वाले वीडियो के अंकों में सुधार करके आप सभी साथियों तक बेहतर से बेहतर वीडियो उपलब्ध कराने की कोशिश करेंगे। और हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें। साथ ही हमारे मनोबल बढ़ाने के लिए हमारे वीडियो के अंकों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक साझा करें, ताकि हमारे चैनल के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें और हमारा यूट्यूब परिवार एक बड़ा यूट्यूब परिवार बन सके और अच्छी अच्छी जानकारी हम आप तक पहुँचाते रहें। तो इसी उम्मीद के साथ मिलेंगे अगले वीडियो के अंक में। अपनी तैयारी जारी रखें, पढ़ाई से आपको बिल्कुल यहाँ पर किसी भी तरह का कंप्रोमाइज़ नहीं करना है, तो अपनी नियमित पढ़ाई पर ध्यान दें। जब भी परीक्षाएं होंगी तो लगातार आपको परीक्षाएं देखने को मिलेंगी, तो अभी से आप अपनी तैयारी करे रखें ताकि परीक्षा के दौरान आपके ऊपर ज़्यादा दबाव ना आए, मानसिक दबाव ना आए। तो इसी उम्मीद के साथ स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने अपनों का ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।